Hello everyone, Jatin medical and nursing academy की ऑनलाइन क्लासेज के अंदर आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम R.D.Choudhary है। आज का जो अपना लेक्चर है वो सीरीज ऑफ oncology की क्लास टेन है। इसके अंदर अपन cancer diagnostic test के बारे में बात करेंगे, जिसके अंदर एक particular topic skin biopsy test के अपन इसके अंदर बात करेंगे। इससे प्रीवियस जो अपनी लेक्चर था वो भी cancer diagnostic test का ही था, बट उसके अंदर नंबर वन अपन ने नीडल बायोप्सी टेस्ट के बारे में डिस्कस किया था और उसके बाद number two skin biopsy test आज का जो अपना लेक्चर है वो होने वाला है। तो चलो आज का अपन लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज की जो क्लास है, इस क्लास के अंदर जितने टॉपिक्स अपन डिस्कस करने वाले हैं उनका एक बार अपन इंडेक्स देख लेते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले अपन डिस्कस करेंगे skin biopsy test क्या होता है, उसके बाद types of skin biopsy test, जिसमें number one shave biopsy, number two punch biopsy and number three incisional biopsy and उसके बाद नंबर फोर excisional biopsy. और इनके साथ ही साथ अपन difference between incisional and excisional biopsy के बारे में भी अपन इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। आज की क्लास के अंदर सबसे पहले अपन डिस्कस करेंगे skin biopsy test के बारे में। जो इससे प्रीवियस अपनी जो क्लास थी ऑन्कोलॉजी की क्लास नाइन, उसके अंदर अपन ने नीडल बायोप्सी टेस्ट के बारे में पढ़ा था और जो आज की क्लास टेन है इसके अंदर skin biopsy टेस्ट के बारे में अपन पढ़ेंगे। एग्जाम के दृष्टिकोण से यदि देखा जाए तो जो नीडल बायोप्सी टेस्ट और skin biopsy टेस्ट है, इनमें से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पुटअप होते हैं, इसलिए ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इनको अच्छे से डिटेल से अपन यहाँ पे पढ़ेंगे। जो skin biopsy टेस्ट होता है इसको अपन क्यूटेनियस बायोप्सी टेस्ट भी बोलते हैं, यानी skin biopsy test also known as skin cutaneous biopsy. Skin cutaneous biopsy skin biopsy test का ही नाम है। ओके, अब अपन बात करते हैं skin biopsy टेस्ट होता क्या है, इस प्रोसीजर के अंदर क्या होता है, इसके बारे में अपन डिटेल से पढ़ते हैं। It to remove cells from surface of your body. जो अपना बॉडी सरफेस होता है इसके ऊपर स्किन की कवरिंग होती है और स्किन की जो कवरिंग होती है इसके ऊपर जो बॉडी का जो सरफेस एरिया होता है, इस सरफेस एरिया से किसी सेल्स को रिमूव करना skin biopsy टेस्ट कहलाता है। किस लिए रिमूव किया जाता है? स्किन के सरफेस एरिया पे यदि अपने को सस्पिशियस कैंसर है, अपन सस्पेक्ट कर रहे हैं, तो उस वाले एरिया से स्किन का सैंपल जो कलेक्ट किया जाता है उसको अपन skin biopsy टेस्ट बोलते हैं।
फिर अपन बात करते हैं a skin biopsy used most often to diagnose skin condition including melanoma and other cancers. जो skin biopsy test है इसके यूजेज की अपन बात करें तो जो स्किन होती है, स्किन का जो डायग्नोज करने के लिए, यानी स्किन की जो सरफेस एरिया होता है उस सरफेस एरिया से सैंपल को कलेक्ट करके उसको लेबोरेटरी के अंदर टेस्टिंग के लिए भेज दिया जाता है। वहां पे उसकी पैथोलॉजिकल कंडीशंस के बारे में जाना जाता है और उसके बाद अपने को पता लगाया जाता है कि यहाँ पे कोई अदर प्रकार की कैंसर है या फिर मेलेनोमा है या किसी भी तरह की जो अबनॉर्मल कंडीशंस होती है उसको डिटेक्ट करने के लिए skin biopsy test लिया जाता है। फिर अपन बात करते हैं what type of skin biopsy you undergo will depend on type of cancer suspected and extent of suspicious cells. अपन जो बायोप्सी लेनी होती है स्किन की वो किस जगह से लेनी है ये डिपेंड करता है कि कैंसर सस्पेक्टेड है, यानी किस तरह के कैंसर के बारे में अपने को सस्पेंशन है वो चीज डिपेंड करती है। और उसके साथ ही साथ जो कैंसर जो अपन सस्पेक्ट कर रहे हैं उसकी एक्सटेंड कहां तक है ये चीज डिपेंड करती है। अब यहाँ पे एक्सटेंड की बात करें तो जैसे किसी भी बॉडी के पार्ट पे स्किन के ऊपर यदि कैंसर है या कोई मेलेनोमा है तो वहां पे अपन सस्पेक्ट कर रहे हैं कि ये कैंसर हो सकता है, तो उसके बाद उसका एक्सटेंड का पता ऐसा लगाएंगे कि उसकी सीवियरिटी क्या है, यानी वो स्किन की किस लेयर तक जा चुका है, किस बॉडी टिश्यू तक जा चुका है या बोन तक चला गया है, मसल्स को क्रॉस कर चुका है, ये उसकी एक्सटेंड को बताता है कि किस एक्सटेंडेड हो गया है, यानी कितना वो स्प्रेड हो चुका है उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो उसी के अकॉर्डिंग सैंपल लेना भी उसके अकॉर्डिंग ही डिपेंड करता है। ओके फ्रेंड्स, फिर अपन बात अपन यहाँ पे बात करेंगे types of skin biopsy test. जो skin biopsy test होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं? तो जो skin biopsy test है वो फोर टाइप्स के होते हैं। Number one shave biopsy, number two punch biopsy and number three incisional biopsy and number four excisional biopsy. अब इनको एक एक को अपन डिटेल से यहाँ पे डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पे अपन सबसे पहले देखेंगे shave biopsy test के बारे में। नंबर वन है shave biopsy test. Shave biopsy test क्या होता है? A shave biopsy is only used for growths or abnormal area that are on top or other layers of skin. जो shave biopsy है उसकी अपन यूजेज की बात करें तो जो स्किन की जो टॉप लेयर होती है, जो स्किन की लेयर्स होती है, इनमें से जो आउटर मोस्ट लेयर होती है, जो टॉप लेयर होती है, यानी आउटर कवरिंग होती है जो स्किन की अपनी, जो एपिडर्मिस होती है, उसके अंदर किसी भी प्रकार की अबनॉर्मल ग्रोथ यानी या फिर अबनॉर्मल डेवलपमेंट ऑफ स्किन यदि वहां पे देखने को मिलता है तो वहां पे shave biopsy test का यूज किया जाता है। फिर अपन बात करते हैं this include the epidermis and outer most part of dermis. अब इसके अंदर स्किन की कौन सी लेयर से, जो अपन पहले भी मैं बता चुका हूं कि आउटर मोस्ट लेयर या फिर स्किन की जो टॉप मोस्ट लेयर है वहां से सैंपल कलेक्ट किया जाता है shave biopsy test के द्वारा।
बट इसके अंदर स्किन की कौन कौन सी लेयर इंक्लूड होती है? एक तो जो कंप्लीट एपिडर्मिस यूज होती है, यानी एपिडर्मिस सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है और उसके नीचे होती है डर्मिस। तो जो एपिडर्मिस तो कंप्लीट होती ही होती है, और एपिडर्मिस के साथ ही जो डर्मिस है, डर्मिस का कुछ पार्ट यानी डर्मिस का जो आउटर मोस्ट पार्ट होता है वो भी इसी shave biopsy टेस्ट के द्वारा सैंपल कलेक्ट किया जाता है। यहाँ पे जो आपको एक नीचे इमेज दिखाई दे रही है, इस इमेज के अंदर दिखाई दे रहा है कि जो shave biopsy टेस्ट होता है, इसका नाम shave biopsy टेस्ट इसीलिए पड़ा है क्योंकि आउटर मोस्ट लेयर होती है, तो वहां पे जो अपना रेजर होता है, जो सेविंग के अंदर यूज किया जाता है, रेजर होता है या फिर ब्लेड होती है, उसी तरह के इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे बायोप्सी कलेक्ट करने के लिए लिए जाते हैं। जो इस इमेज में आपको दिखाई दे रहा है कि एक जैसे सेविंग ब्लेड होती है उसी तरह की एक ब्लेड है, या फिर हो सकता है यहाँ पे अदर टाइप के कुछ रेजर्स भी काम में लिए जाते हैं, बट वो सेव करने के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं उसी तरह के इंस्ट्रूमेंट से यहाँ पे बायोप्सी कलेक्ट की जाती है। जो स्किन की आउटर मोस्ट लेयर दिखाई दे रही है ऊपर, जो एपिडर्मिस दिखाई दे रही है, यहाँ से थोड़ा डार्क कलर के अंदर है वो डर्मिस है। तो जो एपिडर्मिस और डर्मिस का कुछ पार्ट इसको सैंपल के अंदर कलेक्ट करते हैं अपन। फिर अपन बात करेंगे shave biopsy mainly done to diagnose. जो shave biopsy टेस्ट किया जाता है इससे क्या क्या डायग्नोसिस किया जाता है। Types of non melanoma skin cancer. जो shave biopsy टेस्ट है इससे नॉन मेलेनोमा कैंसर का अपने को डायग्नोस कराया जाता है, जिसके अंदर नॉन मेलेनोमा कैंसर किस किस तरह के होते हैं उनके नाम्स की अपन बात करें तो जैसे बेसल सेल कार्सिनोमा हो गया या फिर स्क्वामस सेल कार्सिनोमा हो गया। ये जो कार्सिनोमा है basal cell carcinoma and squamous cell carcinoma, ये नॉन मेलेनोमा स्किन कैंसर है, यानी इससे मेलेनोमा का डायग्नोस नहीं किया जा सकता, इससे सिर्फ और सिर्फ नॉन मेलेनोमा का डायग्नोस किया जा सकता है। फिर अपन आगे बात करते हैं ड्यूरिंग और shave biopsy. जब shave biopsy कर रहे होते हैं, during a shave biopsy doctor uses a tool similar to a razor to scrape the surface of your skin. जो मैं आपको पहले भी इसके अंदर बता चुका हूं कि जो डॉक्टर होता है जो सैंपल कलेक्ट करता है, सेव skin biopsy ली जाती है, उस दौरान जो टूल्स यूज की जाती है, जो इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाते हैं, वो एक जो स्किन रेजर होता है उसी के सिमिलर इंस्ट्रूमेंट होता है, यानी उसी तरह का इंस्ट्रूमेंट होता है। और इससे जो स्किन का जो सुपरफिशियली एरिया होता है, जो सरफेस एरिया होता है, उसको स्क्रेप किया जाता है, यानी स्क्रेप करके वहां से सैंपल को कलेक्ट किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, फिर अपन बात करते हैं आगे। अब अपन नंबर टू की बात करेंगे। नंबर टू है punch biopsy टेस्ट। अब अपन punch biopsy टेस्ट के बारे में बात करेंगे। A punch biopsy is diagnostic test where a small tube shaped piece of skin and some other tissue underneath are removed using sharp cutting tool. जो punch biopsy है ये भी एक तरह पर एक प्रकार से डायग्नोस्टिक टेस्ट है, जिसके अंदर स्मॉल ट्यूब होती है, एक एक स्मॉल इंस्ट्रूमेंट होता है और वो ट्यूब शेप का होता है। जहां एक इस जगह अपन इमेज आएगी अभी उस इमेज में दिखाई देगा आपको कि स्मॉल इंस्ट्रूमेंट होता है और वो ट्यूब शेप का होता है, यानी एक नली के शेप का होता है। एक जो पीस ऑफ स्किन को कलेक्ट करने के लिए यूज में लेते हैं, कहां से? Some other tissue underneath are removed using sharp cutting tool. इसके अंदर जो ट्यूब शेप जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसका जो आगे वाला जो एरिया होता है, इसकी टिप्स होती है, वो शार्प कटिंग टूल की तरह काम करता है, यानी शार्प होता है, वहां से नुकीला होता है, जो सैंपल को कलेक्ट करने के लिए काम में लिया जाता है। बट इसकी मोस्टली अपन punch biopsy की बात करें तो जो स्किन होती है, स्किन के नीचे जो अपने टिश्यूज होते हैं, उस टिश्यूज का सैंपल कलेक्ट करने के लिए अपन punch biopsy टेस्ट का यूज करते हैं। अब अपन ने थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं कि जो इससे प्रीवियस अपन ने नंबर वन देखा था shave biopsy टेस्ट, उसका यूज किसके लिए होता है? Epidermis and part of dermis का सैंपल कलेक्ट करने के लिए यूज लिया जाता है। बट अपन यदि punch biopsy टेस्ट की बात करें तो यहाँ पे जो स्किन के नीचे जो टिश्यू वाला पार्ट होता है वहां से इसका सैंपल कलेक्ट करने के लिए punch biopsy टेस्ट का यूज होता है। इस इमेज के अंदर आपको दिखाई दे रहा है जो एक ट्यूब शेप इंस्ट्रूमेंट है, जो एक पेशेंट का हैंड्स दिखाई दे रहा है, उस पर सैंपल कलेक्ट करने के लिए यूज कर रहे हैं। जो इसकी टिप्स होती है वो काफी शार्प होती है, जो सुपरफिशियली जो लेयर होती है उस पर इंसर्ट कराई जाती है और जो स्किन की जो लेयर होती है इसको क्रॉस करके स्किन के नीचे जो टिश्यूज होते हैं उसके अंदर डीप तक ये चली जाती है और वहां से सैंपल कलेक्ट करके ले आती है ये। जिसको अपन थोड़ा और आगे देखें, इसको थोड़ा जूम करके देखें तो ये इंस्ट्रूमेंट है। इस इंस्ट्रूमेंट का जो टिप्स वाला पार्ट है वो देखिए, जो आपको स्टेनलेस स्टील दिखाई दे रहा है और जो ये पार्ट है ये शार्प होता है। ओके फ्रेंड्स, फिर इसके अंदर बात करते हैं जो ऊपर ही ऊपर जो लेयर दिखाई दे रही है ये एपिडर्मिस है जो ब्राउन कलर में दिखाई दे रही है। इसके नीचे आपको डार्क कलर में दिखाई दे रही है ये डर्मिस है और इसके नीचे जाके जो फेट्स दिखाई दे रही है आपको व्हाइट कलर में, ये क्या है? फेट है। और इस फेट के नीचे जहां पे इस इंस्ट्रूमेंट की जहां टिप दिखाई दे रही है आपको, उस टिप के पास यहाँ पे कुछ टिश्यूज है और इस टिश्यूज का सैंपल कलेक्ट करने के लिए अपन punch biopsy टेस्ट को यूज करते हैं। अब अपन बात करते हैं it can be done anywhere on the body. Body के किसी भी पार्ट्स पे इसको यूज किया जा सकता है। The tissue is then examined under a microscope, और उसके बाद जो टिश्यूज का सैंपल कलेक्ट करते हैं उनको अपन माइक्रोस्कोप के अंडर एग्जामाइन करते हैं, यानी उनका एग्जामिनेशन किया जाता है माइक्रोस्कोप के अंदर उन टिश्यूज का, और उससे पता लगाया जाता है, उससे डायग्नोज किया जाता है कि यहाँ पे कौन से वाला कैंसर है, यानी कैंसर को डायग्नोज किया जाता है अच्छे से।
उसके बाद बात करते हैं during punch biopsy doctor uses a circular tool to remove a small section of your skin's deeper layer. अब इसके अंदर भी क्या करते हैं, जब भी punch biopsy ले रहे होते हैं उस टाइम जो डॉक्टर जो टूल्स यूज करता है, जो इंस्ट्रूमेंट यूज करता है, वो इंस्ट्रूमेंट किस तरह का होता है, सर्कुलर टूल होता है। सर्कुलर का मीन्स क्या होता है, यानी गोलाकार, एक गोलाकार नली के टाइप का यानी ट्यूब टाइप का इंस्ट्रूमेंट होता है और उसको एक स्किन के जो डीप लेयर होती है, स्किन की जो डीप लेयर होती है जहां पे टिश्यूज पाए जाते हैं, वहां से स्मॉल सेक्शन यानी स्मॉल क्वांटिटी के अंदर टिश्यूज का जो सैंपल को कलेक्ट करने के लिए इसका यूज किया जाता है, जो इस इमेज के अंदर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब अपन बात करते हैं नेक्स्ट। अब अपन इसके अंदर बात करेंगे नंबर थ्री, और नंबर थ्री का नाम है incisional biopsy test. जो नंबर थ्री जो अपना skin biopsy test है, इसका नाम है incisional biopsy test. इसको अपन डिटेल से देखते हैं। An incisional biopsy is a medical test. जो प्रीवियस अपन ने दोनों टेस्ट बोले देखे थे, वो दोनों टेस्ट एक तरह से डायग्नोस्टिक टेस्ट है, बट उनको अपन मेडिकल टेस्ट नहीं बोलते हैं। बट जो इंसिजनल और excisional biopsy test है, ये दोनों मेडिकल टेस्ट के अंडर में आते हैं। एक तरह से मेडिकल टेस्ट है और इनसे remove a piece of tissue, उससे टिश्यूज की स्मॉल क्वांटिटी सैंपल का कलेक्ट किया जा रहा था। बट जो incisional biopsy test है, इसके अंदर टिश्यूज का एक पीस कलेक्ट किया जाता है, कंप्लीट एक पीस कलेक्ट किया जाता है। कहां से? जहां पे जो लीजन है, जो मास है, जहां पे अपने को कैंसर सस्पेक्टेड है, यानी जो लीजन है, जो घाव बना हुआ है, जहां पे अपने को लगता है या सस्पेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ कैंसर डेवलप हो सकता है या कैंसर ये हो सकता है, उस वाले एरिया से एक टिश्यू का एक पीस, कंप्लीट एक पीस को वहां से कलेक्ट किया जाता है। अब अपन बात करते हैं the tissue is then tested to find out what it is. Tissue का सैंपल कलेक्ट करके उसको लेबोरेटरी के अंदर माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन किया जाता है और माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के द्वारा फाइंड आउट करते हैं कि यहाँ पे कैंसर किस स्टेज के अंदर किस तरह की मेलिग्नेंसी यहाँ पे डेवलप हो रही है। अब अपन बात करते हैं एन excisional biopsy. ये तो incisional biopsy की बात थी, बट इसका कंपैरिजन अपन excisional biopsy से करें तो excisional biopsy is medical test in which whole lesion और mass is removed and tested tested. इसके अंदर क्या करते हैं, एक small piece of tissue collect नहीं करते, इसके अंदर जो कंप्लीट जो वुंड है, वहां पे जो घाव है, जो लीजन है, जो मास है, जहां पे अपन कैंसर को सस्पेक्ट कर रहे हैं, जहां पे मेलिग्नेंसी को सस्पेक्ट कर रहे हैं, उस कंप्लीट एरिया को वहां से रिमूव किया जाता है। अब अपन बात करते हैं कि चारों पार्ट्स की, यानी जो चार टाइप्स की यहाँ पे होती है बायोप्सी, skin biopsy test, उनमें से सबसे पहले अपन ने देखा था shave biopsy test. इसके अंदर क्या कर रहे थे, सिर्फ एपिडर्मिस एंड थोड़ा सा पार्ट डर्मिस का वहां से कलेक्ट कर रहे थे। फिर अपन ने नेक्स्ट किसकी बात की, shave biopsy test के बाद जो वहां पे अपन ने बात की थी punch biopsy टेस्ट की। तो जो punch biopsy टेस्ट में क्या करते हैं, जो स्किन के नीचे जो डीपर टिश्यू होते हैं तो थोड़ा सी क्वांटिटी के अंदर, स्मॉल क्वांटिटी के अंदर टिश्यू का सैंपल कलेक्ट किया जाता है। और उसके बाद अपन incisional biopsy टेस्ट में बात करें तो इसमें थोड़ा सा पार्ट नहीं, टिश्यू का एक काफी बड़ा गुच्छा बात कर सकते हैं या पीस ऑफ टिश्यू, एक टिश्यू का एक कंप्लीट पार्ट जहां पे लीजन है उस लीजन से कलेक्ट किया जाता है। और फिर अपन excisional biopsy की बात करें तो उसमें जो होल लीजन है, जो कंप्लीट लीजन है, जो कंप्लीट मास है, उसको कंप्लीट को वहां से रिमूव किया जाता है। अब अपन ने नेक्स्ट बात करेंगे incisional and excisional biopsy are most often, यानी incisional and excisional biopsy are most often used for lesion. उस लीजन के लिए यूज होती है इंसिजनल और excisional biopsy, जिसके अंदर जैसे ब्रेस्ट के अंदर कोई लीजन है या स्किन के ऊपर कोई लीजन है या फिर किसी मसल्स में लीजन है या फिर लिम्फ नोड पे कोई लीजन है। ब्रेस्ट, स्किन, मसल या लिम्फ नोड, इनमें कहीं पे भी एक लीजन है, कहीं घाव है या फिर कहीं पे मांस है जहां पे अपने कैंसर को सस्पेक्ट कर रहे हैं, तो वहां पे इंसिजनल और excisional biopsy का यूज किया जाता है। बट इंसिजनल से एक पीस ऑफ टिश्यू को रिमूव किया जाता है और जो एक्सिजनल है इससे एक कंप्लीट जो लीजन होता है उसको अपने को रिमूव करना होता है। उसके बाद अपन बात करते हैं ड्यूरिंग incisional biopsy. यदि incisional biopsy की बात करें तो इसके अंदर जो डॉक्टर होता है वो जो इंस्ट्रूमेंट यूज करता है वो एक स्काल्पेल होता है, यानी ब्लेड होती है। स्काल्पेल किसको बोलते हैं? एक ब्लेड, जो शार्प इंस्ट्रूमेंट होता है, एक ब्लेड होती है जो सर्जिकल ब्लेड जिसको बोल सकते हैं। उस स्काल्पेल से रिमूव करते हैं स्मॉल एरिया ऑफ स्किन। जो स्किन का स्मॉल एरिया होता है जहां से अपने को पीस ऑफ टिश्यू कलेक्ट करना होता है, तो उसको एक ओपन वुंड के द्वारा, यानी ओपन वहां पे सर्जरी टाइप में किया जाता है और स्मॉल सर्जरी उसके द्वारा एक प्रोसीजर करके वहां से स्काल्पेल के द्वारा एक टिश्यू का पीस ऑफ टिश्यू का सैंपल वहां से कलेक्ट कर लिया जाता है। अब अपन बात करते हैं whether you receive stitches to close the biopsy site depending on amount of skin remove. अब उसके बाद जहां से अपन ने सैंपल कलेक्ट किया है उसको जहां पे अपने को जिस अमाउंट के अंदर स्किन का जो सैंपल कलेक्ट किया है उस अमाउंट के अकॉर्डिंग वहां पे स्किन की स्टिच होगी, यानी उसके बाद स्टिच कर दिया जाता है, उस जो वुंड है उसको वापस क्लोज कर दिया जाता है। किसके द्वारा क्लोज करते हैं? स्टिच लगा के, वहां पे स्टिच लगा दिए जाते हैं। और कितनी मात्रा के अंदर या कितने बड़े स्टिच लगते हैं ये डिपेंड करता है आपने स्किन का कितना बड़ा या किस अमाउंट के अंदर सैंपल कलेक्ट किया है। Okay friends.
अपन अपना नेक्स्ट जो नंबर फोर है उसके बारे में बात करेंगे, वो है excisional biopsy टेस्ट। कि excisional biopsy टेस्ट क्या होता है, आपको इस इमेज के अंदर दिखाई दे रहा है excisional biopsy टेस्ट क्या होता है। यानी एक कंप्लीट एक लीजन है, एक घाव है, एक मास है जहां पे कैंसर सस्पेक्ट है अपने को और जो डेवलप हो रहा है, जहां पे अपने को लग रहा है यहाँ मेलिग्नेंसी हो सकती है, तो उस कंप्लीट एरिया को रिमूव किया जाता है। वहां से रिमूव क्यों किया जाता है? क्योंकि जब कैंसर की जो एक्सटेंड हो जाती है, हो सकता है अपने को बाद में सस्पेक्ट हुआ, एक अर्ली स्टेज के अंदर अपने को सस्पेक्ट हो जाता है, तो वहां पे बायोप्सी भी वहां पे किस तरह की यूज की जाती है, shave biopsy या फिर punch biopsy यूज की जाती है। यदि उससे थोड़ा ज्यादा एक्सटेंड हो गया है तो incisional biopsy यूज की जाती है। बट अपने को लेट पता लगा है, यानी अर्ली स्टेज में ना पता लग के अपने को लेट स्टेज के अंदर पता लगा है और अपन सस्पेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ कैंसर डेवलप हो सकता है, तो उस एरिया से अपने को कंप्लीट लीजन को रिमूव करना होता है। Because अपन जब तक टेस्ट करवाएंगे, जब तक उसको ट्रीट करेंगे, तब तक उसकी स्प्रेडिंग ज्यादा हो जाएगी, यानी वो मेटास्टेसिस हो जाएगा। मेटास्टेसिस क्या होता है? एक पार्ट से दूसरे पार्ट के अंदर कैंसर की स्प्रेडिंग हो जाना, यानी जो वहां पे डिजीज जो कोज हुई है वो डिजीज वहां से ट्रेवलिंग करके किसी बॉडी के अदर पार्ट्स में चली जाएगी, या फिर स्किन में भी जहां डेवलप हुई है, या फिर मसल्स, ब्रेस्ट में जहां कहीं पे भी डेवलप हुई है, उसके नियर अबाउट के जो टिश्यूज होंगे उनको जल्दी ही कवर कर लेगी। इसलिए अपन जो लीजन है उस लीजन को कंप्लीटली रिमूव करते हैं एज पॉसिबल। ओके फ्रेंड्स, अब इसकी थ्योरेटिकल पोर्शन को डिस्कस करते हैं। And excisional biopsy also called as wide local incision. ये वाइड यानी इसके अंदर बड़ा सा चौड़ा लोकल इंसिजन लगाया जाता है, बड़ा इंसिजन लगाया जाता है। बट लोकल इंसिजन क्यों बोल रहे हैं यहाँ पे, यानी लोकल एनेस्थेटिक यूज किया जाता है। जब बायोप्सी करते हैं तो excisional biopsy करे या फिर incisional biopsy करे, दोनों के अंदर अपने को जनरल एनेस्थीसिया की यूज नहीं होती है, इसके अंदर अपन लोकल एनेस्थीसिया का यूज किया जाता है। यानी वाइड लोकल इंसिजन लगाते हैं, लोकल एनेस्थीसिया के यूज से एक बड़ा सा इंसिजन लगाया जाता है। Involve surgical removal of tumour, जिसके द्वारा अपन जो ट्यूमर डेवलप हो रखा है, जो लीजन है, उसको सर्जिकली रिमूव कर देते हैं। And some normal tissues around it. But excisional biopsy में सबसे ज्यादा ध्यान देने वाली चीज एक है कि जो इससे पहले अपन ने तीन बायोप्सी पढ़ी है, shave biopsy, punch biopsy and incisional biopsy, उनके अंदर अपन ने जितना जो लीजन के जो टिश्यूज है या फिर जो पार्ट इंफेक्टेड है, जिस पार्ट में मेलिग्नेंसी डेवलप हो रही है उसी पार्ट को रिमूव किया जाता है। बट excisional biopsy होती है, इसके अंदर जिस पार्ट को अपन रिमूव कर रहे हैं जहां मेलिग्नेंसी सस्पेक्टेड है, उसके साथ ही साथ उसके जो नियर अबाउट के टिश्यूज होंगे, जो नॉर्मल टिश्यू है, फिर भी उनको भी रिमूव किया जाता है।
Because उसका रीजन ये है कि हो सकता है जो नियर अबाउट की जो टिश्यूज है उनमें अपने को मेलिग्नेंसी सस्पेक्ट नहीं हो रही है, बट उनके अंदर कुछ क्वांटिटी के अंदर इसकी स्प्रेडिंग हो चुकी हो, और अपन ने यदि मेलिग्नेंसी मेलिग्नेंसी वाले पार्ट को, जो लीजन लीजन वाले पार्ट है उसको रिमूव कर लिया, तो उसके बाद जो नॉर्मल टिश्यूज है उनमें यदि वो ग्रोथ करके स्प्रेडिंग हो सकता है, इसलिए कुछ उसके नियर अबाउट के नॉर्मल टिश्यूज होते हैं उनको भी अपन रिमूव करते हैं। फिर अपन नेक्स्ट बात करते हैं, the amount of normal tissue taken depend on thickness of tumour. अब जो नॉर्मल टिश्यूज अपने नियर अबाउट से अपने को रिमूव करने हैं, ये किस पे डिपेंड करता है कि जो आपने जिस ट्यूमर को, जिस लीजन को रिमूव करना है उसकी थिकनेस कितनी है। उसकी थिकनेस थिकनेस होती है, उसकी जो मोटाई होती है ट्यूमर की, उस थिकनेस के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि नॉर्मल टिश्यूज का कितना बड़ा पार्ट वहां से रिमूव करना पड़ रहा है अपने को। जो नॉर्मल टिश्यू होते हैं जिनको अपन also called as clinical margin. Clinical margin का मीन्स यहाँ क्या है कि जो ट्यूमर है, ट्यूमर के जो इन्फेक्टेड जो टिश्यू सेल है, इसके अलावा जो नियर अबाउट के जो टिश्यूज होते हैं वो नॉर्मल है, बट उनमें कुछ साइन कैंसर के दिखाई दे रहे हैं, तो उनको बोलते हैं अपन क्लिनिकल मार्जिन। या फिर जहां जो सस्पेक्टेड एरिया है, जहां मेलिग्नेंसी है, जो ट्यूमर है, उस ट्यूमर के जो टचिंग में जो टिश्यूज है उनको इन्फेक्टेड ही माना जाता है या उनको क्लिनिकल मार्जिन का नाम दिया गया है। तो जो excisional biopsy के अंदर ट्यूमर के साथ अपन ऐसा बोल सकते हैं, इसको थोड़ा सा इस तरह से समझने की कोशिश कीजिएगा कि excisional biopsy टेस्ट के अंदर बायोप्सी जब ट्यूमर को अपन रिमूव करते हैं तो ट्यूमर के साथ में जो क्लिनिकल मार्जिन टिश्यू है उनको भी अपने को रिमूव करना होता है। इसके बाद अपन बात करते हैं incisional and excisional biopsy are most often used for lesion. जो इंसिजनल और excisional biopsy होती है वो किस तरह के लीजन में यूज होती है, जैसे ब्रेस्ट के लीजन हो गए या स्किन के हो गए, मसल और लिम्फ नोड के हो गए। जो अपन नंबर थ्री जो incisional biopsy टेस्ट पढ़ा था इसके अंदर भी आपको मैं बता चुका हूं। इसके बाद अपन बात करेंगे during excisional biopsy doctor remove an entire lump. जब excisional biopsy करते हैं तो जो डॉक्टर वहां पे इंसिजन लगा रहा है वो वहां से जो इंटायर लम्प्स यानी जो कंप्लीट लीजन है, जो कंप्लीट लंप है, जो entire area of abnormal skin, जो अबनॉर्मल स्किन की जो ग्रोथ का जो एरिया है उसको अपने को सैंपल ही नहीं, सैंपल के साथ साथ जो कंप्लीट एरिया होता है उसको रिमूव किया जाता है। जो अबनॉर्मल स्किन की जो जितनी ग्रोथ हो रही है, जो ट्यूमर है, उस कंप्लीट एरिया को वहां से रिमूव करते हैं और इसके साथ ही साथ क्लिनिकल मार्जिन टिश्यू को भी रिमूव करते हैं। You will likely receive stitches to close the biopsy site. और उसके बाद क्या करते हैं, जिस एरिया से इंसिजन लगा के अपन ने जो ट्यूमर को रिमूव किया है उस एरिया को क्लोज करना होता है। किसके द्वारा क्लोज करते हैं, स्टिच लगा के, वहां पे स्टिच लगा दिए जाते हैं, उस एरिया को क्लोज कर दिया जाता है। किस एरिया को, जो बायोप्सी साइट होती है जहां से हम बायोप्सी कलेक्ट करते हैं। अपन ने नेक्स्ट बात करनी है Difference between incisional and excisional biopsy. जो अपन ने यहाँ पे skin biopsy पढ़ा है ये फोर टाइप्स की होती है। इनमें से इंसिजनल और excisional biopsy काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इनके डिफरेंस से अब आप एक दूसरे को कंपैरिजन करके अच्छे से याद रख पाओगे, इसलिए यहाँ इनके थोड़े से डिफरेंस की बात करेंगे, जो मेन मेन इनके टॉपिक्स है उनके बारे में। Incisional biopsy and excisional biopsy. अब सबसे पहले incisional biopsy की बात करें तो consist of lesion and normal adjacent tissue in order to make a definitive diagnosis before treatment. Incisional biopsy से क्या होता है, incisional biopsy में होता क्या है, जो कंप्लीट जो लीजन होता है जो कैंसर का, उसके अंदर जो नॉर्मल एडजेसेंट टिश्यू होते हैं, जो नॉर्मल टिश्यूज होते हैं, उनको भी साथ के साथ ही रिमूव किया जाता है और इससे एक डेफिनेट या फिर कंफर्मेटरी डायग्नोसिस बनाया जाता है बिफोर टेस्टिंग ट्रीटमेंट सॉरी। यानी जब कैंसर, जो कैंसर वहां पे डेवलप हुआ है उस कैंसर का अपने को ट्रीटमेंट करना है तो ट्रीटमेंट से पहले incisional biopsy के द्वारा उस पार्ट को रिमूव करके उसको माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन करके उसका कंप्लीट डायग्नोसिस बना के अपने को कंफर्म करना होता है, यानी एक तरह से कंफर्मेटिव टेस्ट के लिए इसका यूज किया जाता है। फिर अपन बात करेंगे excisional biopsy की। It is aimed at the complete surgical removal of lesion for diagnostic and therapeutic purpose. इसके दो पर्पज होते हैं। इसको इंसिजनल जो बायोप्सी है इसके अंदर तो सिर्फ डायग्नोस्टिक पर्पज के लिए यूज होता है, बट जो excisional biopsy होती है वो डायग्नोस्टिक और थेराप्यूटिक दोनों पर्पज के लिए यूज होती है। यानी जो कंप्लीट लीजन अपन रिमूव कर रहे हैं तो उसको अपन एक तो टेस्टिंग पर्पज के लिए यूज हो जाएंगे तो डायग्नोस्टिक पर्पज हो गया। उसके बाद थेराप्यूटिक पर्पज इसलिए बोलेंगे कि जो कंप्लीट लीजन रिमूव करने के कारण से उसकी मेटास्टेसिस नहीं होगी, आ, उसकी स्प्रेडिंग नहीं होगी और उसकी एक्स्ट्रा ग्रोथ नहीं होगी, यानी वो डिजीज आगे नहीं फैलेगी। तो इसलिए ये थेराप्यूटिक पर्पज भी हो गया। तो इसके टू पर्पज हो सकते हैं। तो यहां से भी क्वेश्चन पुटअप हो सकता है। Excisional biopsy is very important, ये डायग्नोस्टिक एंड थेराप्यूटिक दोनों पर्पज के लिए इसका यूज होता है। This procedure is elective when size and location of lesion allow for a complete removal of lesion. जो ये प्रोसीजर होता है ये इलेक्टिव होता है, इसके अंदर इलेक्टिव तरीके से इसको किया जाता है। When size and location of lesion allow for complete removal of lesion. इसके ऊपर डिपेंड करता है कि जो ट्यूमर अपने को रिमूव करना है उस प्रोसीजर के अंदर उसकी तो साइज क्या है, सेकेंडली उसकी लोकेशन क्या है। साइज इसलिए डिपेंड करती है कि साइज के अकॉर्डिंग वहां पे एफर्ट्स लगाए जाते हैं, साइज के अकॉर्डिंग वहां पे प्रोसीजर को सीरियसनेस के साथ करना होता है। और जो लोकेशन होती है वो इसलिए वहां पे असेस की जाती है कि हो सकता है कोई लाइफ थ्रेटनिंग पार्ट के अंदर है बॉडी के वो, तो उसको बहुत ही सेफ्टी से किया जाता है। लीजन अलाउ करता है कंप्लीट रिमूवल को and wide margin of surrounding healthy tissue. But इसके अंदर क्या करते हैं, जो कंप्लीट लीजन के साथ ही साथ वाइड मार्जिन यानी काफी मात्रा में जो सराउंडिंग यानी आसपास के जो नॉर्मल हेल्दी टिश्यूज होते हैं उनको भी रिमूव किया जाता है। Okay friends.
यदि आप Jatin medical and nursing academy online classes के यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इसके साथ ही साथ आप बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ भी। और कमेंट सेक्शन के अंदर जाके हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको जो ये क्लास है ये कैसी लगी। यदि आप फेसबुक चलाते हैं तो हमारा एक फेसबुक पे पेज है Jatin medical and nursing academy के नाम से, तो उसको आप लाइक करें। एक हमारा इंस्टाग्राम पे भी पेज है Jatin medical and nursing academy के नाम से, तो वहां पे भी हमें फॉलो कीजिए। जिससे क्या होगा, जो फेसबुक और इंस्टाग्राम है वहां पे कुछ इंपॉर्टेंट जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आने वाले क्वेश्चंस होते हैं वो शेयर करते रहते हैं और इसके साथ ही साथ वहाँ इमेज बेस्ड क्वेश्चंस भी काफी ज्यादा हम डालते रहते हैं। और आप यदि व्हाट्सअप चलाते हैं और हमारी व्हाट्सअप ब्रॉडकास्टिंग सर्विस से जुड़ना चाहते हैं तो nine four one three seven two two one two zero इन नंबरों पे आप अपना नाम एंड एड्रेस लिख के हमें मैसेज कर सकते हैं, जिसके कारण से जो आपका व्हाट्सअप नंबर है वो हमारे व्हाट्सअप ब्रॉडकास्टिंग सर्विस में ऐड कर दिया जाएगा, जिससे हमारी जो भी क्लासेज होगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और हमारे साथ जो क्लासेज होगी उन क्लासेज का कोई पीडीएफ्स होगी या फिर हमारे पास एक्स्ट्रा कोई इस तरह का स्टडी मटेरियल होगा जो आपके लिए काफी हेल्पफुल हो सकता है, तो वो आपको सेंड कर दिया जाएगा। Thank you friends, bye for now and see you later, bye bye.